हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है SocialList. सबसे पहले करेंगे बात आज के शो में क्या है खास। भारत के पीछे क्यों पड़े सोमालिया के लोग, क्यों कर रहे हैं ट्रोल? कार पर स्विमिंग पूल बनती जा रही है मुसीबत, व्लॉग बनाने वाले कब रुकेंगे? और पिक ऑफ द डे में मिलाएंगे पाकिस्तान की एक मज़ेदार स्टोरी टेलर से। नया दिन नया लफड़ा। हुआ ये कि अचानक से भारत और सोमालिया की जंग शुरू हो गई। ये जंग ऑनलाइन हुई है। इंटरनेट का ये तो फ़ायदा हुआ है कि आप उन देशों से भी लड़ाई कर सकते हो जिनसे आपका बॉर्डर नहीं जुड़ा है। सोचिए, जिस देश में आप फ्लाइट से भी जाएं तो भी दस घंटा लगेगा पहुंचने में, उस देश में आपका Tweet एक सेकंड में पहुंच सकता है। हाँ, तो हुआ ये कि Twitter पर एक यूजर ने बारिश के बाद Delhi का एक वीडियो अपलोड किया और लिखा कि ये बांग्लादेश या सोमालिया नहीं है, ये केजरीवाल वाला Delhi है। Tweet से स्पष्ट है कि मामला पॉलिटिकल था, मगर ये Tweet निशाने पर लगा नहीं और सोमालिया वालों तक जा पहुंचा। तुरंत ही भारत और यहाँ के लोगों का मजाक उड़ना शुरू हो गया। ज़्यादातर मजाकों का सेंटर रेसिज्म और वही घिसी पिटी दकियानूसी बातें और स्टीरियोटाइप ही रहे। दो तस्वीरें लगा के लिखा गया कि इनमें से एक इंडिया और एक सोमालिया। मीनवाइल सोमालिया लिखकर भी सोमालिया को बेहतर बताया गया। भारत को बदनाम करने के लिए आई का भी सहारा लिया गया। मामला आगे बढ़ने पर भारत के लोगों ने भी जवाब देना शुरू कर दिया। मीम बना कि भारत छह सौ साल पहले ऐसा दिखता था, जबकि सोमालिया छह मिनट पहले ऐसा दिखता था। इसी तर्ज पर भारत और सोमालिया की सड़कों की भी तुलना की गई। भारत हज़ार साल पहले और सोमालिया दस मिनट पहले कैसा दिखता था, ऐसे पोस्ट भी आए। इस पर भी जवाबी मीम्स और पोस्ट आए। इन सब में से ज़्यादातर पोस्ट रेसिस्ट थे और ऐसे थे जिन्हें हम दिखा तक नहीं सकते। मगर एक देश को केवल स्टीरियोटाइप से ही जज करना कितना सही है, ये विदेशियों को सोचना चाहिए। और अपने प्रदेश की पॉलिटिकल लड़ाई में दूसरे देश को रैंडम क्यों घसीटना, ये देसियों को सोचना चाहिए। कुछ साल पहले कोरोना वायरस बहुत ही तेज़ी से फैला था। हालांकि फैलने के मामले में ये वायरस कुछ चीज़ों से बहुत कम था। सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलती है बेवकूफ़ी। वैसे बेवकूफ़ियाँ पहले भी इसी तेज़ी से फैलती थीं, लेकिन तब ना एक प्रॉफिट था, इंटरनेट नहीं था। कुछ की बेवकूफ़ी बस कुछ दूर तक ही ट्रैवल कर पाती थी, लेकिन अब इंटरनेट और लोगों को बेवकूफ़ियाँ जो है वो देश विदेश तक तैराने का माध्यम मिल गया, आपको पता ही है। हुआ ये कि गर्मी से पूरे देश के लोग ही बिलबिलाए हुए थे। इससे परेशान होकर कुछ लड़कों ने एक बंद कार के अंदर पूल ही बना दिया था, जिसके बारे में हमने आपको SocialList में बताया ही था। हम ऐसी हर उटपटांग चीज़ बताते हैं, लेकिन हर चीज़ की तरह इसको भी ट्रेंड मान लिया गया और इन्फ्लुएंसर्स, यूट्यूबर्स इस कार वाले पूल को चलती कार में बनाने लग गए। ऐसी ही एक रील दिखी। रील थी अक्सर विवादों में रहने वाले और अपने वीडियो के चलते जेल तक जाने वाले व्लॉगर की, जिनका नाम है गौरव जोन। ये अपनी गाड़ी में पूल बनाकर डीजल भरवाने गए थे। ऐसे और छोटे छोटे कई वीडियो आए जहां लोग इसी तरह का स्टंट करते दिखे। केरला में भी एक यूट्यूबर ने कुछ ऐसा ही किया था, यूट्यूबर ने कुछ ऐसा ही किया था, जिसके चलते मोटर वाहन विभाग ने यूट्यूबर संजू टेकी को बुक किया था, उनकी कार को सीज कर दिया था और ड्राइविंग लाइसेंस भी एक साल के लिए कैंसिल कर दिया गया था। यूट्यूब ने भी उनके वीडियो को टेक डाउन कर दिया गया था, मतलब कर दिया था। मगर जैसा कि हमने पहले ही बताया, बेवकूफ़ियाँ तेज़ी से ट्रैवल करती हैं। ये वाली बेवकूफ़ी भी तैर कर पड़ोसी देश पाकिस्तान पहुंच गई। पाकिस्तान से भी वीडियो आया, वहां लोगों ने चलते ट्रक में ही पूल बना दिया है। अभी देखिए वीडियो।
ये सब देखकर यही लगता है कि इंसान कुछ लाइक और व्यूज के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता। इतनी बार ये बात कही है कि ऐसे बूढ़े अंकल लोगों की तरह साउंड करने लगा हूँ, पर बात तो सही है, बूढ़े अंकल लोग इतनी गलत बात नहीं करते थे शायद, पता नहीं। अब हम जिस बारे में बात करने वाले हैं उस बात के आगे कार में पूल बनाने वाली बेवकूफ़ी छोटी लगने लगी। आजकल ब्लॉग्स खूब बन रहे हैं, व्लॉग्स, व्लॉग्स, ब्लॉग्स नहीं, व्लॉग्स, वीलॉग्स खूब बन रहे हैं। लोग अपना पूरा का पूरा जीवन ही रिकॉर्ड करके ऑनलाइन अपलोड किए दे रहे हैं कंटेंट के नाम पे, क्योंकि बस वही है। और लोग इन व्लॉग्स को खूब चाव से, पूरी लगन से देखते हैं, क्योंकि इंटरनेट इसी तरह तो दिमाग को कुंद करता है। जिस चीज़ से एक नए धेले का फ़ायदा नहीं है वहाँ अपना लाखों का समय करो बर्बाद। लोग व्लॉग बना बना कर स्टार बन चुके हैं, इसलिए व्लॉगिंग खूब होती है, लेकिन इस चक्कर में लोग भूल रहे हैं कि कहाँ वीडियो बनाना है और कहाँ नहीं बनाना है। social media पर एक वीडियो वायरल है जिसमें एक यूजर दादी के देहांत का व्लॉग बना रही हैं। इन सबको देखकर यही लगता है कि लोग इतने इनसेंसिटिव कैसे हो सकते हैं अपने ही घर वालों के प्रति। हालांकि ये सवाल शायद दादी के देहांत का व्लॉग बनाने वाली यूजर ने भी खुद से पूछा होगा, मगर उस पर व्लॉगर का कहना था कि उनका काम ही है अपनी दिनचर्या को दिखाना। वैसे बात कुतर्क ही है, मगर क्या ही कहें। व्लॉग में वो पहले बताती हैं कि वो शॉपिंग जाती हैं, व्लॉग में ही पता चलता है कि इनकी दादी की दो महीने से तबीयत खराब थी, मगर ये सब Instagram पर क्यों है कुछ नहीं पता। पूरे जून ये खबर मुख्य रूप से आई कि खाने में अखाद्य चीजें मिल रही थी। एक हफ्ते तो हर दिन ये खबर सामने आई थी, मगर अब इन खबरों पर कुछ रोक लगी ही थी। लग रहा था कि सब कुछ सही हो रहा है, धीरे धीरे दुनिया बेहतर हो रही है, लेकिन फिर कुछ ऐसी खबर आई जो Instagram की फीड पर दिखने वाले सोया चाप वाले वीडियो से भी ज़्यादा खतरनाक थी। वैसे अगर आपको सोया चाप अच्छा लगता है और आपकी फीड तक सोया चाप बनने वाली वीडियो नहीं आई है तो आप लकी हैं। लक जैसा कुछ नहीं होता, मगर आप लकी हैं। मत देखिएगा, तुरंत ही अंगूठे को काम पर लगा दीजिएगा और स्वाइप अप कर दीजिएगा। आप बात खबर की करते हैं। कर्नाटक में सड़क किनारे मिलने वाली पानीपुरी के 260 स्टॉल्स से सैंपल इकट्ठा किया गया। स्टडी में पाया गया कि पानीपुरी के 22% नमूने सुरक्षा मानकों पर खरे नहीं उतरे। इसमें ऐसे तत्व मिले हैं जिसके चलते कैंसर होने का खतरा है। कुल मिलाकर बात यह है कि आप इस जीवन में जिस भी चीज़ से खुश हो सकते हैं उसी में समस्या है। दुनिया से आपकी खुशियां सही ही नहीं जाती, ना आपके गोलगप्पे सही जाते। SocialList में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज का अकाउंट है मरियम रजा का। इनका यूजर नेम है Mariam underscore Raja, R A J A A A. Mariam Raza की रील्स स्टोरी टेलिंग का शानदार उदाहरण है। साउंड डायलॉग्स अपने आप में एक सिनेमा है। इनकी रील्स एक मास्टर क्लास भी है कि आपको अगर रील बनानी है तो आप कैसे बना सकते हैं। बाकी आज के शो में इतना ही, मिलते हैं कल, तब तक के लिए चलते हैं, टाटा।